सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल Study point और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक करें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका मेरे यूट्यूब चैनल Study point में। आज आपके लिए उत्तराखंड से रिलेटेड एक और टेस्ट सीरीज़ लेकर आए हूँ, जो कि हमारी उत्तराखंड से रिलेटेड ये पांचवी टेस्ट सीरीज़ होगी। जो हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं, कृपया हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अधिक से अधिक आप सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाएँ, जिससे कि आप हमारे चैनल के साथ बने रह सकते हैं और आपको लेटेस्ट अपडेट मिलते रहेंगे। तो आज की जो टेस्ट सीरीज़ है उसमें सारे जो नए प्रश्न हैं उनका संकलन किया गया है। कुछ कुछ प्रश्न पुराने हैं क्योंकि ये पे, पेपर के पैटर्न के हिसाब से बनाए गए हैं कि कुछ जो पुराने पेपर होते हैं उनमें कुछ पुराने क्वेश्चन आते हैं और कुछ नए क्वेश्चन का संकलन किया जाता है। तो इसी आधार पर ये टेस्ट सीरीज़ बनाई गई है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, बंड विकास मेला किस जिले में आयोजित होता है? ये बंड विकास मेला जो है बहुत बार आ चुका है पेपरों में, ठीक है। और ये होता है चमोली ज़िले में आयोजित होता है। चमोली ज़िले के पीपल कोटी में यह बंड विकास मेला आयोजित होता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, मकर वाहिनी गंगा का भव्य मंदिर कहाँ है? मकर वाहिनी गंगा का भव्य मंदिर कहाँ स्थित है? तो ये है हरिद्वार में। मकर वाहिनी गंगा का मंदिर हरिद्वार में स्थित है। तीसरा प्रश्न है, स्वर्ग में इंद्र का उपवन किसे कहा गया है? स्वर्ग में इंद्र का उपवन किसे कहा गया है? तो ये कहा गया है फूलों की घाटी को इंद्र का उपवन कहा गया है। ये फूलों की घाटी कहाँ है? चमोली जिले में स्थित है फूलों की घाटी, ठीक है। चौथा प्रश्न, कुली बेगार प्रथा का हल निकालने के लिए खच्चर सेना की स्थापना करने वाले कमिश्नर का नाम है, ठीक है। खच्चर समिति की स्थापना की थी किसने? ट्रेल ने, ठीक है। ट्रेल ने की थी खच्चर समिति की स्थापना। कुली बेगार प्रथा जो हुई थी कुमाऊं में, तो उसके उसका हल निकालने के लिए जो खच्चर समिति की स्थापना की गई थी वो कमिश्नर ट्रेल द्वारा की गई थी। कुमाऊं कमिश्नर थे उस टाइम पे ट्रेल, इनके द्वारा की गई थी। पांचवा प्रश्न है, रिंग घास का संबंध किस जनजाति से है? रिंग डांस, रिंग डांस का संबंध किस जनजाति से है? ये जो रिंग डांस होता है ये कौन सी जनजाति करती है? राजी जनजाति करती है रिंग डांस, ठीक है। याद रखिएगा इसको, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रिंग डांस का संबंध किस जनजाति से है? तो ये है राजी जनजाति से। ये जंगलों में निवास करती है, ठीक है। ये जनजाति जंगलों में निवास करती है, राजी जनजाति। छठवां क्वेश्चन, कौसानी का प्राचीन नाम क्या है? कौसानी का प्राचीन नाम क्या है? तो कौसानी का प्राचीन नाम है बलना, कौसानी का प्राचीन नाम है।
सातवां प्रश्न है, प्रसिद्ध लोक संगीतज्ञ गोपीदास उत्तराखंड के किस स्थान से काफ़ी प्रभावित थे? प्रसिद्ध लोक संगीतज्ञ गोपीदास उत्तराखंड के किस स्थान से काफ़ी प्रभावित थे? तो ये थे कौसानी से प्रभावित थे ये, जहाँ गांधी जी ने क्या कहा कौसानी को उत्तराखंड का स्विट्जरलैंड कहा है, भारत का स्विट्जरलैंड या उत्तराखंड का स्विट्जरलैंड कहा है कौसानी को गांधी जी ने। तो उसी कौसानी को इन्होंने, ये जो गोपीदास थे ये बहुत प्रभावित थे कौसानी से। आठवां क्वेश्चन है, गोलू देवता के पिता का नाम क्या था? जो गोलू देवता मंदिर अल्मोड़ा में है और जो ये गोलू देवता हुए हैं उनके पिता का नाम क्या है? तो राजा झालू राय इनके पिता का नाम था, राजा झालू राय। गोपी देव, गोलू देवता, जो गोलू देवता हैं, ठीक है, इनको जो गोलू देवता हैं ये अल्मोड़ा में है, ठीक है, न्याय का देवता कहा जाता है गोलू देवता को। और जो ये हुए हैं गोलू देवता जिनका मंदिर वहाँ पर है, उनके पिता थे राजा झालू राय, ठीक है। अगला क्वेश्चन नौवां क्वेश्चन है, उत्तराखंड के किस जिले का मध्यकालीन नाम राजाओं की घाटी था? उत्तराखंड के किस जिले का मध्यकालीन नाम राजाओं की घाटी था? तो ये था अल्मोड़ा का नाम था राजाओं की घाटी, ठीक है। ग्यारहवां प्रश्न है, जसपुर का प्राचीन नाम क्या था? जसपुर का प्राचीन नाम क्या था? तो ये था शाह जफर। शाह जफर मुगल शासक के नाम पे इसका नाम था शाह जफर, जसपुर का प्राचीन नाम, ठीक है, शाह जफर था। बारहवां प्रश्न है, गूलर भोज जलाशय किस जिले में स्थित है? गूलर भोज जलाशय किस जिले में स्थित है? तो ये है यूएस नगर में, उधम सिंह नगर में स्थित है गूलर भोज जलाशय, ठीक है। ये प्रश्न भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा, गूलर भोज जलाशय, ठीक है। कभी कभी याद नहीं रहता कि उत्तराखंड में भी ऐसे जलाशय हैं, गूलर भोज हो गया, ठीक है, तो इसको याद रखिएगा, उधम सिंह नगर में है गूलर भोज जलाशय। तेरहवां प्रश्न है, पेशावर कांड की घटना के बाद किसने संपूर्ण देश में गढ़वाल दिवस मनाने की घोषणा की थी? किसने संपूर्ण देश में गढ़वाल दिवस मनाने की घोषणा की थी? तो तात्कालिक जो प्रधानमंत्री मोतीलाल नेहरू थे, जो तात्कालिक थे मोतीलाल नेहरू, उन्होंने पूरे गढ़वाल में क्या किया था कि गढ़वाल दिवस मनाने की घोषणा की थी पेशावर कांड की घटना के पश्चात, ठीक है, मोतीलाल नेहरू ने इसकी घोषणा की थी। चौदहवां क्वेश्चन है, मुस्लिम इतिहासकारों ने तराई भाबर को किस नाम से संबोधित किया है? मुस्लिम इतिहासकारों ने तराई भाबर, जो तराई भाबर का क्षेत्र होता है, तो मुस्लिम इतिहासकारों ने उसको दामन ए कोह के नाम से संबोधित किया है तराई भाबर के क्षेत्र को।
ठीक है, दामन ए कोह नामक नाम से संबोधित किया है मुस्लिम इतिहासकारों ने इसे। पंद्रहवां प्रश्न है, शहीद ए वतन पिथौरागढ़ किस की पुस्तक किसकी है? शहीद ए वतन पिथौरागढ़ पुस्तक किसकी है? तो ये है राजेश मोहन उप्रेती जी की पुस्तक है शहीद ए वतन पिथौरागढ़। ठीक है, ये इनकी पुस्तक का नाम है। सोलहवां प्रश्न है, भैरव झाप पहाड़ी उत्तराखंड के किस जिले में है? भैरव झाप पहाड़ी उत्तराखंड के किस जिले में है? तो ये भैरव झाप पहाड़ी है उत्तरकाशी जिले में है भैरव झाप पहाड़ी। ठीक है, सत्रहवां प्रश्न है, बालेश्वर मंदिर जो चंपावत का चंपावत में है उसका निर्माण किसके द्वारा किया गया है? बालेश्वर मंदिर चंपावत में स्थित है, इसका निर्माण किसके द्वारा किया गया है? उद्यान चंद्र के द्वारा किया गया है बालेश्वर मंदिर का निर्माण। यहाँ पर दो मंदिर आते हैं, इसको भी याद रखिएगा आप। बालेश्वर, बालेश्वर मंदिर है चंपावत में, इसका निर्माण कराया उद्यान चंद्र ने। ठीक है, ये चंपावत में है। और बलेश्वर है एक, बलेश्वर, बलेश्वर मंदिर है घनसाली टिहरी गढ़वाल में है बलेश्वर मंदिर। तो ये यहाँ पे कंफ्यूजिंग फैक्ट आ जाते हैं। तो बालेश्वर जिसमें बालेश्वर है वो चंपावत में है, और जो बलेश्वर है वो घनसाली टिहरी गढ़वाल में है। ठीक है, इसको याद रखिएगा। अगला प्रश्न है अठारहवां प्रश्न, किस टिहरी नरेश ने राज्य में पहला खैराती दवाखाना स्थापित किया था? किस टिहरी नरेश ने राज्य में पहला खैराती दवाखाना स्थापित किया था? तो ये क्या था? प्रताप शाह ने, जिन्होंने प्रताप शाह प्रताप नगर इंटर कॉलेज की स्थापना की, प्रताप नगर की स्थापना की, उन्हीं ने क्या किया था? पहला दवा खैराती दवाखाना टिहरी में खोला था। ठीक है, प्रताप शाह ने ये खोला था। उन्नीसवां प्रश्न है, दोनिया कर किस पर लगाया जाता था? दोनिया कर किस पर लगाया जाता था? पहाड़ी पशुचारकों पर यह कर लगाया जाता था गोरखाओं द्वारा। अब गोरखाओं, गोरखा का शासन जो है बहुत अत्याचारी शासन माना जाता है, इसको गोरख्याली कहा जाता है। ठीक है, गोरख्याली, गोरख्याली इस पे उत्तराखंड में जो गोरखाओं का शासन है, जो अत्याचारपूर्ण शासन था, उसको गोरख्याली कहा जाता है। ये प्रश्न भी बहुत बार पूछा गया है कि गोरख्याली क्या था। ठीक है, तो गोरख्याली क्या था? अत्याचारपूर्ण शासन, गोरखाओं का अत्याचारपूर्ण शासन था जो उसको गोरख्याली कहा गया है। और ये हर बात पे कर लगाते थे उत्तराखंड में जो गोरखा थे। ठीक है, जो जो स्त्री छत पे जाती थी उस पर कर लगता था, जो घर में हम घी बनाते थे उसकी खुशबू अगर उनके नाक तक चलेगी तो उस पर भी कर लगता था। ठीक है, जो अपना अत्याचारों से व्यथित होकर के अपना गांव छोड़ के जाता था उस पर भी कर लगता था कि आप गांव छोड़ के कैसे चलेगी, इसका भी कर पड़ेगा। तो ये बहुत अत्याचारपूर्ण शासन माना जाता है, इसलिए इसको गोरख्याली कहा जाता है। ठीक है, गोरख्याली अत्याचारपूर्ण शासन गोरखा होगा, ये भी प्रश्न आता है बहुत बार, इसको भी ध्यान रखिएगा। तो दोनिया कर भी पहाड़ी पशुचारकों पर लगाया जाता था, सिर्फ पशु चराने के लिए भी पहाड़ जब जो पशु पशुचारक होते हैं वो पशु चराने के लिए जाते थे तो उन पे गोरखा उन पे भी कर लगाते थे। इस कर को दोनिया कर कहा जाता है। ठीक है, गोरखाओं द्वारा लगाया जाता है।
वह कौन सा कमिश्नर है जिसने पंचसाला बंदोबस्त निर्धारित किया? वह कौन सा कमिश्नर है या वह कमिश्नर जिसने पंचसाला बंदोबस्त निर्धारित किया? पंचसाला बंदोबस्त निर्धारित किया वो किया कुमाऊं कमिश्नर ट्रेल, ठीक है, कम कुमाऊं के कमिश्नर रह चुके थे ये ट्रेल, इन्होंने पंचसाला बंदोबस्त निर्धारित किया। किसने? ट्रेल ने, ठीक है। तो ये सारे यूनिक क्वेश्चन थे आपके आपके लिए और सब नए क्वेश्चन हैं, कुछ कुछ को छोड़ करके जो दो तीन क्वेश्चन है वो पुराने हैं, पुराने पेपरों से लिए गए हैं, इन्हीं के आधार पर बनाए गए हैं ये, ठीक है। तो आप हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल Study point के साथ बने रहिएगा रहिए और इसको लाइक कीजिए, खूब सारा शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा जो हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं। ऐसे यूनिक प्रश्नों को लेकर आएंगे हम आपके लिए। धन्यवाद।